संविधान एक जीवंत दस्तावेज। कक्षा ग्यारहवीं, राजनीति विज्ञान और प्रथम भाग का अध्याय नौ। प्रथम भाग जिसमें आपने आठ अध्यायों में जो पढ़ा है, वह संविधान के बारे में थोड़ा जाना और फिर देश कैसे चलता है, सरकार कैसे बनती है, कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका, अधिकार, ये इन सबको आपने समझा। और ये जाना कि संविधान उन्नीस सौ सैंतालीस में बना 1950 में लागू हुआ, सैंतालीस से बनना शुरू होकर 1950 में लागू हुआ और उसी संविधान के तहत गत 70 वर्षों से हमारा देश चल रहा है। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि संविधान की पुस्तक में दिए गए जो कानून हैं, जो संवैधानिक प्रावधान है, उसके तहत हमारे देश का शासन प्रशासन, लोकतांत्रिक प्रक्रिया और अन्य संबंधित चीज़ें चल रही हैं। इसका शीर्षक यदि आप देखें तो है संविधान एक जीवंत दस्तावेज। तो इस बात को तो आप समझ गए कि ये दस्तावेज है, एक दस्तावेज जो उन्नीस सौ सैंतालीस उन्नीस सौ पचास के बीच बनाया गया और उस दस्तावेज के आधार पे हमारा देश चलता है, उसकी प्रशासनिक प्रक्रिया चलती है, उसकी राजनीतिक गतिविधि चलती है। तो दस्तावेज से स्पष्ट है डॉक्यूमेंट। अब एक शब्द इसमें है जीवंत। जीवंत के क्या मायने हैं? जीवंत क्या है? किसको जीवंत बोलते हैं? यू हैव लाइफ, आप में जीवन है, हम में जीवन है, पर जरूरी नहीं कि हम सब जीवंत हों। जीवन होते हुए भी हम निष्क्रिय हो सकते हैं, निर्जीव जैसा बर्ताव कर सकते हैं, उसमें कुछ जीवंतता नहीं दिखती, बबलिंग विथ लाइफ जिसे अंग्रेजी में कहते हैं। तो हमारा जो संविधान है उसमें जीवन है, इसमें तो कोई दो मत नहीं। जीवन से अर्थ है कि यह हमारे लिए एक, एक ऐसी पुस्तक है जिसमें सभी तरह के कानूनी प्रावधानों को लिया गया है, संवैधानिक प्रावधानों को लिया गया है, ऐसा दस्तावेज, और उसको समय-समय पर हम देखते हैं, चाहे वो कोर्ट देखे, चाहे सरकार देखे, चाहे व्यक्ति देखे, जो भी। अब यहाँ जीवंत का अर्थ ये होता है कि ऐसा संविधान जो लाइवली है, उन्नीस के दौरान बना हुआ संविधान यदि यथावत, क्या यथावत है? क्या आज उसको हम जस के तस रूप में लेते हैं? क्या उसके अक्षरतः हर शब्दों को, हर बिंदुओं को, वाक्यों को उसी रूप में लिया जाता है? आज भी जिस रूप में सत्तर वर्ष पूर्व, सात दशक पूर्व लेते थे, या उसमें कुछ बदलाव है? और बदलाव है तो क्यों? क्या ज़रूरत थी? ज़रूरत इस बात की थी कि समय के साथ साथ कुछ परिवर्तन होते हैं। 1947 में टेलीफोन था तो नंबर डायल किया जाता था। आज ऐसा टेलीफोन है कि जिसमें आप एक बटन दबाएँ और आप जिससे बात करना चाहे पूरी दुनिया में कर सकते हैं। ये बदलाव आया है। सभी चीज़ों में हमने बदलाव देखा है और जीवंत वही है जहाँ बदलाव है। ये बदलाव कुछ चीज़ों की आवश्यकता को महसूस कराता है। कुछ बदलाव ऐसे होते हैं जो समय के साथ साथ आवश्यक हो जाते हैं। हमारा संविधान ऐसा ही कुछ है जो समय के अनुसार अपने को ढालता है। समय के अनुसार, समय की दरकार, समय की ज़रूरत को देखते हुए संविधान में कुछ बदलाव करने का प्रावधान है, किए जाने का प्रावधान है। और यही इस संविधान को जीवंत बनाता है। दूसरे शब्दों में यदि संक्षिप्त में कहें तो ऐसा संविधान, ऐसा दस्तावेज़ जो समय के साथ अपने को ढालने की क्षमता रखता हो, वह कहलाता है जीवंत। तो अब हम समझ गए कि जीवंत दस्तावेज़ का क्या अर्थ है। तो इस अध्याय में हम पढ़ेंगे क्या? क्या जीवंत दस्तावेज़ है, इसको जानेंगे कैसे? इस अध्याय के बाद हम क्या क्या समझ पाएँगे, थोड़ा उस पर नज़र डालें। पहला, जैसा मैंने बताया कि भारतीय संविधान को समय की आवश्यकताओं के अनुरूप ढाला जा सकता है। भारतीय संविधान को समय की ज़रूरत के अनुसार बदला जा सकता है। ये हम पढ़ेंगे कैसे। इस बात को हम समझ जाएँगे कि बदला, बदलने का प्रावधान है। संविधान को बदलने का नहीं, संविधान के कुछ बिंदुओं को बदलने का। और मेरे इन दो बातों में बहुत अंतर है। संशोधन किया जाना, अर्थात कुछ हिस्से में कुछ बदलाव करना, पूरा आमूल चूल परिवर्तन की गुंजाइश हमारे संविधान में नहीं है। कुछ आधारभूत बातें हमारे संविधान में हैं जिसे हम छू नहीं सकते। तो पहली चीज़ हम जानेंगे कि संशोधन किया जा सकता है। दूसरा, हम ये भी जानेंगे, जैसा मैंने अभी कहा आपको, कि वे संशोधन संविधान के मूल ढांचे में नहीं किए जा सकते। कई संशोधन हुए हैं, होते रहे हैं, लेकिन मूल स्वरूप को नहीं बदला जा सकता। तो अब जानने की ज़रूरत है वो मूल स्वरूप क्या है जिसे नहीं बदला जा सकता, और वह क्या है जिसे संशोधित किया जा सकता है। कितना हम संशोधन कर सकते हैं, इसे हम जानेंगे। तीसरी बात हम जानेंगे कि संविधान की रक्षा और संविधान की व्याख्या, ये दो अलग-अलग बातें हैं। संविधान की रक्षा और संविधान के बिंदुओं की व्याख्या, अर्थात उसके मायने, उसके अर्थ, न्यायपालिका की इसमें महत्वपूर्ण भूमिका है। कितनी महत्वपूर्ण, कैसे वो रक्षक का काम करता है, कैसे न्यायपालिका व्याख्या का काम करती है, इसे हम समझेंगे। मैंने आपको सरकार की परिभाषा बताते हुए आपको बताया था पूर्व की कक्षाओं में कि सरकार का अर्थ होता है कार्यपालिका, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। तो जो तीसरा अंग है उसकी कितनी अहम भूमिका है संविधान की रक्षा करने में और संविधान को व्याख्या करने में। व्याख्या के क्या मायने हैं, इस पर हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। उसके बाद अगली बात जो हम जानेंगे वह है कि ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट है, ऐसा दस्तावेज है जिसमें संशोधन होते रहे हैं और वे संशोधन समय की आवश्यकताओं के साथ हुए हैं। पहली बात तो हम ये जानेंगे कि इसमें संशोधन का प्रावधान है, और ये जो बिंदु है इसमें हम ये जानेंगे, इस अध्याय में इस बिंदु के तहत ये समझाने की कोशिश की गई है कि परिस्थितियों के अनुसार हम बदलाव किए हैं, अर्थात जो कुछ बदलाव किए हैं उन बदलावों को हम बताते हुए ये स्पष्ट करेंगे कि उस समय की क्या परिस्थितियां थीं जिसने कुछ संवैधानिक संशोधन के लिए हमें विवश किया, ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी। एक उदाहरण छोटा सा दे देता हूं, विवाह की उम्र। विवाह की उम्र पहले 16 साल थी, फिर उसको 18 किया गया, फिर 21 किया गया। वयस्कता की उम्र, वोट डालने की उम्र 21 वर्ष थी, न्यूनतम आयु 21 वर्ष के व्यक्ति को वोट डालने का अधिकार था, अब 18 वर्ष की हो गई। वयस्क मताधिकार में अब 18 वर्ष का बच्चा आता है। तो ये जो बदलाव हैं ये क्यों हुए, किन परिस्थितियों में हुए, इसको हम समझेंगे। आपने चारों बिंदुओं को समझा होगा और दिमाग में इस बात को रख लीजिए कि हम इस अध्याय के संपूर्ण अध्ययन के बाद इन चार बिंदुओं पर मानसिक रूप से स्पष्ट धारणा बना लेंगे। सवाल ये आता है कि संविधान में संशोधन की प्रक्रिया केवल भारत में है कि अन्य देशों में भी है?
और भारत में है तो उसे जीवंत क्यों कहा गया है? अन्य देशों की क्या स्थिति है? एक उदाहरण देता हूँ, जैसे सोवियत संघ का उदाहरण लें। सोवियत संघ ने जो 1918 में एक तरीके से क्रांति के बाद आधुनिक सोवियत संघ की रचना की, जिसे बाद में, जिसे रूस भी कहा गया, सोवियत संघ, रूस, टूट के वो अब एक छोटा सा राज्य बना है, राष्ट्र रहा है। तो जब 1918 में पहली बार सोवियत संघ की आधुनिक तरीके से स्थापना हुई क्रांति के बाद तो अभी तक चौहत्तर पचहत्तर वर्ष के काल में वहाँ चार बार संविधान बदल गया है। संशोधन नहीं, संविधान ही बदल गया। 1918 में क्रांति के बाद, फिर 1924 में बोल्शेविक क्रांति हुई, फिर 1936 में और अंत में 1977 में, और उसके बाद तो उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में भी वहाँ का संविधान बदला। ये संविधान परिवर्तन की बात है, संशोधन की बात नहीं। और जब संविधान परिवर्तन होता है तो इसका अर्थ यह है कि आमूल चूल बदलाव, राजनीतिक प्रशासनिक ढांचे में पूर्ण रूपेण बदलाव। मानो राजतंत्र से हटकर गणतंत्र हो जाए या गणतंत्र से हटकर लोकतंत्र हो जाए या लोकतंत्र से हटकर कोई और तानाशाही के व्यवस्था को ले लें, इस तरह का बदलाव रूस में हुआ है, सोवियत संघ में हुआ है। उन्नीस सौ इक्यानवे में कम्युनिस्ट पार्टी, यदि हम इतिहास पे थोड़ा जाएं, जो आपने अध्ययन किया होगा राजनीतिक विज्ञान में, कम्युनिस्ट पार्टी का शासन जब समाप्त हुआ तो सोवियत गणराज्य बन गया। और फिर उसके बाद सोवियत गणराज्यों का जब नए सिरे से गठन हुआ तो तिरानवे में एक नया संविधान बना। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि रूस में कितने बदलाव हुए। वहीं दूसरा और फिर भी महाशक्ति है, इतने बदलाव के बावजूद पूरा संविधान बदल गया, राजनीतिक प्रक्रिया बदल गई, उसके बावजूद सोवियत संघ एक महाशक्ति बना रहा। फ्रांस की यदि बात करें, वहां भी ऐसे गत 200 वर्षों में 1789, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति होती है और फ्रांस आधुनिक फ्रांस के रूप में सामने आता है। और उसके बाद वहाँ पे एक तरीके से कहना चाहिए पांच बार वहाँ बदला संविधान। Fifth republic, fourth republic, third republic, ऐसा रिपब्लिक मतलब गणराज्य, तो पांच बार वहाँ का संविधान ही बदला गया, नए रूप से नया दस्तावेज बनाया गया पूरा का पूरा। और भी अन्य देश हैं ऐसे जहां संविधान ही बदलने की जरूरत पड़ी, और ऐसे उदाहरण विश्व में ज्यादा हैं। और शायद इसका एक कारण यह है कि ऐसे बहुत से संविधान जीवंत नहीं हैं, स्टैटिक रहे, स्थिर रहे, स्थायी रहे, और जब स्थायी रहे तो वो समय के साथ अपने को ढालने में असफल रहे, और परिणाम क्या हुआ कि जनता ने या शासन ने पूरे संविधान को ही बदल दिया।
अमेरिका की स्थिति कमोबेश थोड़ी दूसरी रही, इंग्लैंड की स्थिति थोड़ी दूसरी रही। आप जानते होंगे कि इंग्लैंड में लिखित संविधान नहीं है, वहाँ संवैधानिक दस्तावेज नहीं है कोई सा, ऐसा जैसा कि भारत में एक पुस्तक है, ऐसा नहीं है। फिर वहाँ पे क्या होता है? क्या वहाँ पे संविधान स्थायी है, अपरिवर्तनीय है? इस पर भी हम अध्ययन करेंगे। तो जीवंत, जैसे हम धार्मिक पुस्तकों को लें, चाहे वो रामायण हो या बाइबल हो या कुरान हो, ये स्थायी है, कोई इसमें बदलाव नहीं किया जा सकता। किसी भी पंक्ति के साथ हम और आप किसी तरह की छेड़छाड़ करने के लिए कतई काबिल की तो बात ही दूर, हम उसके लिए पात्रता ही नहीं रखते। संविधान जो है ऐसा नहीं है। संविधान समय के साथ साथ थोड़ा सा बदलाव आता है। यद्यपि वह कानून की बाइबल है, हमारी जो हमारी ये पुस्तक है, कानून की बाइबल कहते हैं उसको, लेकिन ये ऐसी बाइबल है जिसमें हम बदलाव ला सकते हैं। विश्व पटल पर थोड़ा सा जानने के बाद और हम अब भारत की ओर मुखातिर होते हैं, लेकिन उससे पहले ये बिंदु को मैं और स्पष्ट करना कर देना चाहूँगा कि इंग्लैंड का जो संविधान है वह लिखित नहीं है, उसका कोई एक दस्तावेज नहीं है। तो फिर वो देश कैसे चलता है? और वह देश जिसे हम मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं, मदर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं, आधुनिक विश्व के परिप्रेक्ष्य में, वैसे मदर ऑफ डेमोक्रेसी देखा जाए तो भारत ही होगा, क्योंकि यहाँ सबसे प्राचीन काल से लोकतांत्रिक प्रक्रिया में शासन हुआ है, उदाहरण है बहुत से। लेकिन यदि हम आज की परिभाषा में देखें तो अमेरिका, इंग्लैंड को मदर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं, एक डेमोक्रेसी का आधुनिक उदाहरण। वहाँ पर लिखित संविधान ना होते हुए भी परंपराओं के आधार पे, कोर्ट के पुराने निर्णयों के आधार पे, जनता की इच्छाओं के आधार पे, जजेस और वकीलों के बीच होने वाली बहस के आधार पे निर्णय दिया जाता है, कोई कानूनी पंक्तियों को के आधार पर नहीं। मैं पुनः दोहरा दूं, परंपराओं के आधार पे, कोर्ट और में वकील और जजों के बीच में होने वाली बहस के आधार पे, जनता की अपेक्षाओं आकांक्षाओं के आधार पे, और उसके साथ ही कोर्ट के जो पुराने रूलिंग्स हैं, कोर्ट के जो पुराने निर्णय हैं, उनके आधार पर, एक सम्मिश्रण के आधार पर जज अपना निर्णय देते हैं। तो वो तो सतत रूप से परिवर्तनशील है, सतत रूप से दिन प्रतिदिन वहां बदलाव आता है। अमेरिका की बात करें, अमेरिका 1776 का स्वतंत्र देश है।
लगभग 250 वर्ष हो रहे हैं। और 250 वर्ष में उसके संविधान में कोई बदलाव नहीं आया। वही एक संविधान। लेकिन भारत के संविधान और वहाँ के संविधान में कुछ अंतर है। वहाँ के संविधान में पिछले 250 वर्षों के स्वतंत्रता के काल में अमेरिका में मात्र 25 संशोधन हुए हैं। उम्मीद है कि आप संशोधन शब्द का अर्थ समझ गए हैं। संशोधन मतलब अमेंडमेंट, बदलाव, किसी एक हिस्से में बदलाव, किसी एक पृष्ठ में किसी कानून से संबंधित बिंदु पर एक छोटा सा बदलाव, उसे कहते हैं संशोधन। अमेरिका में गत 250 वर्ष के इतिहास में उनके संविधान में मात्र 25 संशोधन हुए हैं और पाँच छह ऐसे हैं संशोधन जो अभी प्रस्तावित हैं, उनके जो पार्लियामेंट है उसके सामने रखे गए हैं, उस पर बहस होगी। तो कुल मिला के आप 25-30 ही मान लीजिए। और दूसरी ओर भारत में भारत में गत 70 वर्षों में 105 संशोधन हो चुके हैं। 105 इसके क्या मायने हैं? इसको हम समझने की कोशिश करेंगे आगे कि एक इंग्लैंड है जहाँ लिखित संविधान नहीं है, संशोधन नाम की चीज़ का कोई वहाँ पे औचित्य नहीं है। एक अमेरिका है जहाँ पे 250 वर्ष हो गए, मात्र 25 संशोधन। तो क्या उनका संविधान बेहतर है? क्योंकि वहाँ संशोधन की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। वहाँ के संविधान निर्माताओं ने ऐसा संविधान बनाया जो चिरंतन वही है, सतत रूप से वही है। और क्या भारत के संविधान में कुछ खामियाँ हैं कि संशोधन की ज़रूरत पड़ रही है? ऐसा निष्कर्ष निकालना शायद गलत होगा और इसको हम आगे समझेंगे। तो अब हम भारत के परिप्रेक्ष्य में आते हैं। 26 जनवरी 50 को लागू होता है संविधान, और संविधान स्वीकार कब हुआ? 26 नवंबर उनचास को, जब पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की पुस्तक पर हस्ताक्षर किए, मूल प्रति पर हस्ताक्षर किए प्रधानमंत्री के नाते और अपनी स्वीकृति दी। उसके बाद संविधान सभा के सभी सदस्यों ने उसको स्वीकार किया। तो यह तारीख थी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और लागू किया 26 जनवरी 50, औपचारिक रूप से देश में लागू हुआ। तो उसके पहले जो संविधान था, जिसे हम अंग्रेजों का संविधान कहते हैं, वो तुरंत उसी क्षण हट गया और भारत का संविधान रात 12 बजे शुरू हो गया। और तब से वही संविधान लगातार चल रहा है। रूस की तरह संविधान में बदलाव नहीं आया, फ्रांस की तरह संविधान में बदलाव नहीं आया। तो एक बात तो यह है कि सतत रूप से हमारा संविधान वही है जो 1947-50 के बीच दरमियान संविधान सभा ने बनाया था। दूसरी बात, हमारा संविधान एक मजबूत संविधान है।
और मज़बूत संविधान से तात्पर्य यह है कि इसको बनाते समय देश की परिस्थितियों का ध्यान रखा गया। तत्कालीन परिस्थितियों के मद्देनजर और दूरगामी परिणामों के मद्देनजर हमारे संविधान निर्माताओं ने ये संविधान बनाया। परिस्थितियों के प्रतिकूल नहीं, परिस्थितियों के अनुकूल बनाया। तो इस प्रकार किसी तरह का विरोधाभास ना हो, अपेक्षाओं और संविधान के बीच में टकराव ना हो, काफ़ी ऐसा प्रयास किया गया और ऐसा लगता है उसमें बहुत कुछ सफल हुए हैं। इसीलिए तो संविधान हमारा स्थायी बना हुआ है। कुछ संशोधन ज़रूर हुए हैं जो इसे एक जीवंत दस्तावेज़ कहलाने की संज्ञा देते हैं। अगली बात, संविधान में इस बात की स्वीकार्यता भी की गई है कि ज़रूरत को देखते हुए हम इसमें संशोधन करें, जिसका बात ज़िक्र बार बार कर रहे हैं। वास्तव में ये जो अध्याय है, इसमें यही एक बिंदु पर बार बार आपको समझाने का प्रयास किया जाएगा कि कैसे संविधान के प्रावधानों को समयानुकूल किया जाता है, कैसे उसका समयानुकूल करने का प्रावधान हमारे संविधान में कैसा है। क्या इतना सरल है कि आज इच्छा हुई तो प्रधानमंत्री या सांसद कानून बदल दें, कल इच्छा हुई तो दूसरा कानून बदल दें, या क्या ऐसा है कि किसी भी हालत में कुछ भी हो जाए बदल ही नहीं सकते? वह भी उचित नहीं है। और बहुत सरलता से बदल देना वह भी उचित नहीं है। पर यहाँ पर जो बिंदु आपको अभी समझना है वो ये है कि संविधान में ये प्रावधान है कि ज़रूरत को देखते हुए हम अनुकूल बदलाव संविधान के कुछ हिस्सों में ला सकें। और यही बात इस अध्याय में लगातार हम दोहराते रहेंगे, आपको समझाते रहेंगे। तो निचोड़ क्या, निष्कर्ष क्या? संविधान एक जीवंत दस्तावेज़, इसके मायने क्या हुए? इसको हम इस तरीके से कुछ समझ सकते हैं। भविष्य में आने वाली चुनौतियों का सामना करने में सक्षम है। जैसा मैंने पहले बताया, उसको संक्षिप्त में यही कहा जा सकता है कि भविष्य में, भविष्य को ध्यान में रख के चूंकि ये संविधान बनाया गया है, भविष्य में होने वाली चुनौतियों को को का सामना करने में सक्षम है। दूसरा, ये जो संविधान है ये मात्र कानून नहीं है, उससे कुछ ऊपर है। यद्यपि संविधान के अंदर सारे कानून डले हुए हैं, लेकिन कानून के डालने के बाद संविधान कुछ और ऊँचा दर्जा पाता है।
और ज़्यादा वो हमारे लिए बहुत अहमियत रखता है, मायने रखता है। It is beyond law, something more than laws, it's not a bunch of laws. ये केवल आ, कानून का बंडल नहीं है, कुछ और इसका ओहदा है। कानून ही, ये संविधान ही हमारे देश का सर्वे सर्वा है। कानून सर्वे सर्वा नहीं होता, कानून में बदलाव कर सकते हैं, लेकिन संविधान हमारे लिए सब कुछ है। तीसरी बात जो हमने समझी, समय के अनुसार यथोचित बदलाव की गुंजाइश है। मैं बार बार आपको कह रहा हूं कि यही बिंदु बार बार दोहराए जाएंगे इस अध्याय में। तो तीसरी बात इसमें यह है कि समय के अनुसार, जरूरत के अनुसार, आवश्यकता के अनुसार बदलाव की गुंजाइश इसमें रखी गई है। हमारे संविधान निर्माताओं ने ऐसा प्रावधान रखा है। चौथी बात इस संविधान में जो दी गई है वह भी बहुत अहम है। वह है सरकारों के कामकाज की रूपरेखा। संविधान केवल कानूनों का बंडल नहीं है, इसमें सरकार कैसे काम करेगी, प्रशासन कैसे चलेगा, प्रशासनिक ढांचा कैसे होगा, ये भी बड़ा स्पष्ट है। आप देखें प्रशासनिक ढांचे में राष्ट्रपति से लेके नीचे तक, पंचायत तक का पूरा विस्तार से इसमें संविधान में दिया गया। आपने भाग एक में जो कुछ अध्याय पढ़े उसमें आपने विधायिका को पढ़ा, कार्यपालिका पढ़ा, न्यायपालिका पढ़ा और भी अन्य अंग, अन्य प्रशासनिक ढांचे के बारे में जानकारी ली। ये सब हमारे संविधान में समाहित है, हमारे संविधान की पुस्तक में समाहित है। तो रूपरेखा, सरकारों के कामकाज की रूपरेखा भी इसमें है। इसलिए संविधान एक जीवंत दस्तावेज बन जाता है। और अंतिम बात, जहां मैंने एक और कहा कि भविष्य में आने वाले आने वाली चुनौतियां, उनको, उनके समाधान की गुंजाइश इसमें है, वहीं दूसरी ओर ये संविधान ऐसा है कि जब वो बनाया जा रहा था तो उस समय आई हुई समस्याओं का भी इसमें निराकरण किया गया, समाधान निकाला गया, रास्ता निकाला गया। आप यदि याद करें, स्मरण करें तो 1947 के भारत की जो मुख्य समस्याएं थीं, देश का दो भागों में विभाजित होना, धार्मिक आधार पर हिंदू मुस्लिमों के बीच का तनाव और दंगे आदि, देश की गरीबी, देश की अपनी कोई फौज नहीं थी, देश का अपना कोई कानून नहीं था, कोई संविधान नहीं था, और देश की अधिकतर जनता गरीब तो थी ही, अशिक्षित भी थी। अब ये अशिक्षित गरीब लोगों के लिए क्या संविधान, क्या कानून, जो लोग दो जून की रोटी के लिए संघर्ष कर रहे हैं, वो क्या कानून समझेंगे? उन तक वो कानून कैसे पहुँचा जाएगा? क्योंकि कानून तो ज़रूरी है उसका पालन। बिना कानून के लॉ एंड ऑर्डर की समस्या आ जाएगी। बिना कानून के तो चारों तरफ़ दुर्दशा हो जाएगी, व्यवस्था चरमरा जाएगी। तो इसलिए पर ज़रूरी यह था कि कानून कैसे पहुँचाया जाए, कितनी सरल भाषा में बनाया जाए, किन मुद्दों पर कानून बनाया जाए। तो उस समय की समस्याएँ जो थी, ये पाँच छह समस्याओं के मद्देनजर हमारे संविधान निर्माताओं ने संविधान बनाने का प्रयास किया और बहुत सफल हुए। इन पाँचों छहों समस्याओं, तत्कालीन समस्याएँ जो मुँह बाय खड़ी थी और ऐसा लगता था कि देश इससे पहले की दूसरी अपनी स्वतंत्रता की वर्षगांठ मनाए रह पाएगा कि नहीं। ऐसी स्थिति में इतनी बड़ी समस्याओं के सामने संविधान निर्माताओं ने न केवल देश ही चलाया बल्कि संविधान भी बनाया। ये वही लोग थे जो देश के प्रशासन में भी शामिल हुए और उसके बाद उसके साथ ही साथ संविधान सभा में संविधान बनाने में भी मदद की। ड्यूअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, दोहरी ज़िम्मेदारी को बखूबी निभाने का काम और उसका समाधान निकालना उस समय की समस्याओं का। अंतिम जीवंत दस्तावेज़ कहने का अंतिम जो कारण है वह है संविधान संशोधन के विभिन्न तरीके भी इसमें बताए गए हैं। संविधान संशोधन की अनुमति ही नहीं है इसमें। हमारे संविधान में, हमारे संविधान पुस्तक में संविधान संशोधन कैसे किया जाए इसके प्रावधान है, इसके तरीकों को बताया गया है, विभिन्न तरीके बताए गए हैं उसमें, उसकी भी प्रक्रिया को ब्लैक एंड व्हाइट में लिख दिया गया है। तीन तरीके हैं जिसका हम आगे अध्ययन करेंगे। तो अब आप समझ गए होंगे अच्छी तरह कि जीवंत दस्तावेज़ के क्या मायने और क्यों हम अपने संविधान को जीवंत कहते हैं, और साथ ही साथ ये भी समझ गए होंगे कि क्यों हमारा संविधान अक्षुण्ण अबाध गति से अभी तक चल रहा है और किसी तरह की कोई ऐसी संवैधानिक समस्या नहीं आई जिसका निराकरण संविधान के ज़रिए, संवैधानिक प्रक्रिया के ज़रिए न हो पाया हो। संविधान जीवंत दस्तावेज़ तो है, ये हम समझ गए। जीवंत के अलावा इसकी एक बहुत बड़ी खूबी है और वह है संतुलित दस्तावेज़ है। हम किसी चीज में जान दे दें, उसमें लाइफ दे दें, तो उसको जीवन तो मिल गया, पर आवश्यक नहीं है कि उसके सभी अंग समान रूप से, सुचारू रूप से कार्य कर रहे हों।
रही बात संविधान की, ये भी जीवंत है। बदलाव का प्रावधान है, बिंदुओं, कुछ बिंदुओं के बदलाव का। लेकिन साथ ही साथ ये भी सुनिश्चित किया है हमारे संविधान निर्माताओं ने कि यह दस्तावेज़ संतुलित रहे। और संतुलित का क्या अर्थ है? संतुलित भोजन, संतुलित आहार, एक तो होता है पौष्टिक आहार और एक होता है संतुलित आहार। केवल पौष्टिक आहार खाने से ही हम बलवान हो जाएँगे या हमारे, हम, हमारा शरीर सुगठित हो जाएगा, ज़रूरी नहीं है। आप देखते हैं बहुत से लोग जिम जाते हैं और गत कई महीनों से आप लोग सुन रहे होंगे कि जिम में गए हुए बहुत से लोग वहीं के वहीं निढाल होकर गिर पड़े और स्वर्गस्थ हो गए। शरीर तो मज़बूत था उनका, पौष्टिक भोजन करते थे, पर शायद संतुलन की कमी रही होगी कहीं। तो रही बात हमारे संविधान की, मान लीजिए कि हमारा संविधान बहुत संतुलित संविधान है। इसके पक्ष में क्या बातें हैं? पहला कि इतना लचीला है कि समय के साथ इसमें बदलाव लाया जा सकता है। मैंने एक बिंदु पूर्व में बताया था कि क्या हमारी जब इच्छा हुई प्रधानमंत्री जी की तो बैठे बैठे वो क्या कोई सा नया कानून बना देंगे? इतना सरल तो नहीं है, लेकिन हाँ, यदि प्रधानमंत्री जी या सरकार चाहती है कि कुछ संविधान के इस प्रावधान में बदलाव लाया जाए, उसकी ज़रूरत है, तो एक प्रक्रिया से गुजर के वो संवैधानिक बदलाव किया जा सकता है। तो उसे हम कहेंगे कि संविधान लचीला है, उसमें इलास्टिसिटी है। लचीला मतलब क्या होता है? जो जिम्नास्टिक्स करते हैं उनका शरीर बहुत लचीला, लोच रहता है, उसमें लचीला हो जाता है। कई तरह से बेंड कर सकते हैं, मोड़ सकते हैं अपने शरीर को। स्प्रिंग हो या रबर हो, वो लचीला होता है, पर एक सीमा तक। यदि रबर को आप लचीला मानते हुए ज़्यादा मोड़ दें वो टूट जाएगा। तो इतना लचीला भी नहीं है हमारा संविधान कि वो टूट जाए, दम तोड़ दे। संविधान इतना लचीला ज़रूर है कि ज़रूरत के अनुसार उसमें बदलाव किया जा सके। सो संतुलित दस्तावेज़ का पहला बिंदु लचीलापन, ज़रूरत के अनुसार। तीन बिंदु याद रखें, लचीलापन, ज़रूरत के अनुसार संतुलित दस्तावेज़ का एक पैमाना है। दूसरा, इतना लचीला भी नहीं है कि अनावश्यक रूप से हम इसमें बदलाव लाएँ, कि अनावश्यक और पृष्ठपेशित बदलाव लाते रहें, इतना भी लचीला नहीं है। अर्थात हमारा संविधान कठोर भी है, लचीला लेकिन कठोर।
ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है आपको लिए समझने का। बदलाव ला सकते हैं लेकिन जब तब नहीं, और दूसरी ओर बदलाव नहीं ला सकते ऐसा भी नहीं। दोनों ही तरीके से सुनिश्चित किया गया है कि संविधान के मूल रूप को हम अक्षुण्ण बनाए रखें और उसके बाद भी समय के साथ ज़रूरत पड़ने पर, ज़रूरत पड़ने पर हम उसमें कुछ संशोधन कर सकें, बदलाव ला सकें। तो संविधान निर्माताओं ने यह भी सुनिश्चित किया कि इसे अनावश्यक परिवर्तन से, संशोधन से बचाना होगा और उस हद तक ये जो बदलाव की जो प्रक्रिया है, संशोधन का जो नियम है, वो इतना सरल नहीं है। मैंने जैसे एक पंक्ति में आपको पूर्व में बताया कि तीन तरीके होते हैं संशोधन के, हम उसमें चर्चा करेंगे। आगे, भारतीय संविधान जैसा मैंने कहा कठोर है और लचीला है, तो उसके मायने क्या हुए? लचीले का मायने हुआ कि परिवर्तनों के प्रति इसकी दृष्टि खुली है। हम स्वीकार, हम सुनने को तैयार हैं कि बदलाव चाहिए तो अपने बिंदु रखें, कारण बताएँ, उस पर बहस हो, विवाद हो, लेकिन बदलाव की बात करना अपराध नहीं है। यदि कोई बदलाव के पक्ष में एक आंदोलन छेड़ता है और जनाधार बढ़ा है उसमें, अधिकतर जनता या अधिकतर सांसदों का उसमें आ, उनके पक्ष में विचार है, तो सरकार सुनने के लिए तैयार रहेगी। और दूसरी ओर कठोर है, अर्थात अनावश्यक परिवर्तनों के प्रति सख्त रवैया अपनाने का तरीका है उसमें।